हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya Jobnet Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का। कागजी नींबू या की लाइम या कह दो sour lime, acid lime, whatever you want to say you can say कि क्लास में सभी का स्वागत है। आ जाइए सारे के सारे, और शेयर नहीं किया तो भाई पहले ही शेयर कर दिया करो ना आने से पहले एक बार। सभी का वेलकम है भाई। नीतू मीणा बिटिया, विजय बैरवा जी, अभिषेक यादव जी, रविंद्र भाई, रविंद्र बिजारनिया, विनोद कासनिया जी, मुकेश सायस जी, पूजा चौधरी बेटी, सभी को जय राजधानी, सभी को good morning. Now we are on the next crop, बोले तो कागजी नींबू। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कागजी नींबू का अध्ययन। तो Cultivation, भाई नींबू बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ना, Cultivation of कागजी नींबू। आपने देखा होगा हेडिंग में स्ट्रीम के अंदर ही, तो कागजी लाइम कह दो, चाहे आप उसको की लाइम भी कह दो, कागजी लाइम कहते हैं इसको, की लाइम भी कहते हैं, की लाइम भी कहते हैं इसको, एसिड लाइम भी कहते हैं लोग, acid, acid lime, acid lime भी यही होता है, सोर लाइम भी कहते हैं इसको, खट्टा ही नींबू। इतने सारे नाम है। ये नींबूड़ा थारा बहुत नाम रे, कागजी नींबू थारो नाम है, की लाइम थारो नाम है, और एसिड लाइम भी रहा और सोर लाइम भी, इतने सारे नाम है। कागजी नींबू ज्यादा बोलते हैं हिंदुस्तान में, बाकी तो वर्ल्ड के अंदर हिंदुस्तान के बाहर इसको की लाइम ज्यादा बोलते हैं, ये टर्म ज्यादा यूज करते हैं हिंदुस्तान के बाहर। हिंदुस्तान में इसको कागजी लाइम के नाम जानते हैं। बाकी तो कह रही है खट्टा टाइप का होता है, एसिड टाइप का होता है, इसलिए इसको एसिड लाइम भी कह देते हैं, खट्टा नींबू भी कह देते हैं, राइट भाई। तो इतने नाम है इसके, मुझे लग रहा है सारे समझ पा रहे हैं आज क्या पढ़ाने जा रहा हूं मैं। आज मैं पढ़ाने जा रहा हूं Cultivation of Kagzi Lime, बोले तो की लाइम, बोले तो एसिड लाइम, बोले तो सोर लाइम, ठीक है भाई। और हिंदी में बोले तो कागजी नींबू री खेती सा, तो कागजी नींबू के बारे में पढ़ेंगे, उसकी किस्मों के बारे में पढ़ेंगे, उसकी उपज के बारे में पढ़ेंगे। तो यहां पर हम लोग पढ़ने वाले हैं कागजी नींबू री खेती सा, राइट है। बॉटनिकल नेम की बात करते हैं तो कल हमने जनरल नींबू वर्गीय इंफॉर्मेशन लिया था, मतलब जनरल बात की थी, तो वहां पर सिट्रस स्पीसीज की हमारी बात हो चुकी थी। तो मैंने कहा था स्पीसीज लगती चली जाएंगी, नींबू वर्गीय पौधे आते चले जाएंगे। तो कागजी नींबू बोले तो की लाइम, इसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो होता है citrus aurantifolia, citrus aurantifolia, citrus aurantifolia, कागजीरा नींबू, नींबू सिट्रस औरांटिफोलिया, सिट्रस औरांटिफोलिया, कागजीरा नींबू, नींबू सिट्रस औरांटिफोलिया, सिट्रस है औरांटिफोलिया, औरांटिफोलिया। मारो रे कागजी नींबू सिट्रस औरांटिफोलिया, मारो रे कागजी नींबू। उत्पत्ति स्थल इसका माना जाता है भारत। नींबूडो नींबूडो नींबूडो, भारत को ही है नींबूडो, इंडिया। उत्पत्ति स्थल कैसे मानते हैं आपको पता है? उत्पत्ति स्थल वहां मानते हैं जहां उसकी सबसे ज्यादा जंगली जातियां मिलती है। तो यहां पर इंडिया में नींबू की सबसे ज्यादा वेरिएशन इन वाइल्ड स्पीसीज मिलता है, मतलब सबसे ज्यादा जंगली जातियां मिलती है, इसलिए। और वैज्ञानिक नाम के बारे में भी आप लोग सब जानते हैं। पहला नाम होता है वंश का, दूसरा नाम होता है जाति का, स्पीसीज का। पहला नाम वंश का, दूसरा नाम जाति का। द्विनाम पद्धति है, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, कैरोलस लीनियस के द्वारा दी गई थी। या तो इसको इटैलिक्स में लिखा जाता है नाम को, या फिर अंडरलाइन करना जरूरी होता है। और वंश का पहला अक्षर कैपिटल आता है तो जाति का पहला अक्षर स्मॉल आता है। तो भाई बॉटनिकल नेम के बारे में जानकारी होगी, उत्पत्ति स्थल के बारे में जानकारी होगी। फैमिली तो कल बता दी भाई, रूटेसी। सारे ही नींबू वर्गीय किस फैमिली में आते हैं भाई? रूटेसी, रे रे रूटेसी, सारा ही नींबूड़ा रूटेसी, नींबूड़ा नींबूड़ा नींबूड़ा, रूटेसी फैमिली रा नींबूड़ा। तो ये तो कल जनरल में आ गया ना सारे, इसलिए मुझे नहीं लगता कि सारे बताने पड़ेंगे। क्रोमोसोम नंबर के बारे में हम बात तो कर चुके थे, एक्स बराबर नौ या एन बराबर नौ, मतलब मूल संख्या भी नौ और गेमिट में क्रोमोसोम है वो भी नौ ही है, राइट है भाई। तो टू एन बराबर कितने हो जाएंगे? Total number of chromosome two N बराबर टू एक्स बराबर एटीन, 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 राइट है भाई। तो यह है सर, दिल्ली से जोबनेर कितनी दूर है भाई? मैप पड़े ना आजकल तो बहुत अच्छे अच्छे मैप है, या मेरे को व्हाट्सएप कर लियो, मैं देख के बता दूंगा, ठीक है भाई। तो ऐसे चलो हो गया भाई। वानस्पतिक नाम सिट्रस औरांटिफोलिया, उत्पत्ति स्थल Bharat, family Rutaceae, chromosome number two N बराबर एटीन, एटीन, एटीन। इसके कई नाम मैंने बता दिया आपको, एसिड लाइम भी कहते हैं, एसिड लाइम भी कहते हैं, शोर लाइम भी कहते हैं, नाम बता दिए मैंने आपको। और कागजी नींबू या की लाइम तो कहते ही है। कल बात हो चुकी है नींबू वर्गीय फलों में जनरली आपको मिलने वाला है पोली एम्ब्रियोनी कंडीशन, पोली एम्ब्रियोनी अवस्था, बहुभ्रूणता पाई जाती है। बहुभ्रूणता, बहुभ्रूणता क्या होती है? बहुभ्रूणता होती एक ही बीज से तीन चार पौधे निकल के आ जाए, दो तीन पौधे निकल के आ जाए, दैट इज पॉलीएम्ब्रियोनी। याद हो गया होगा, निम्बुड़ा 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 मिलता पॉलीएम्ब्रियोनी, एक ही बीज से तीन चार पौधे निकलते, राइट है भाई। और इसीलिए इसका ज्यादातर जो प्रवर्धन करते हैं ना नींबू वर्गीय फलों में, स्पेशली नींबू का, तो वो सीड से ही करते हैं। प्रवर्धन बोले तो नए पौधे तैयार करना, तो सबसे ज्यादा सीड से ही करते हैं इसके अंदर। क्यों? बहुभ्रूणता। कारण क्या? बहुभ्रूणता, राइट है। तो नींबू में पाया जाता है पॉलीएम्ब्रियोनिक कंडीशन, बोले तो बहुभ्रूणता। एक ही पौधे से निकलते हैं, एक ही बीज से, सॉरी, एक ही बीज से निकलते हैं तीन चार पौधे, एक ही बीज से निकलते तीन चार पौधे, इसलिए प्रवर्धन करते हैं बीज से। इसको एक वायरस लगता है इसके अंदर, टिस्ट्रेजा है ना भाई, टिस्ट्रेजा। कौन सा वायरस लगता है? ट्रिस्ट्रेजा, ट्रिसेट्रेजा एक वायरस होता है इसके अंदर आता है। और ये जो प्लांट है कागजी नींबू है, इसको टिस ट्रिस्ट्रेजा वायरस का इंडिकेटर प्लांट माना जाता है। बिरार इंडिकेटर प्लांट माना जाता है ना न्यार कागजी नींबू को ट्रिस्ट्रेजा वायरस का संकेतक पादप इंडिकेटर प्लांट है। कैसे, मतलब क्या मतलब हुआ इसका, समझ में आया? अगर आपको कंफर्म करना है कि ये वाला जो बगीचा है इसमें ट्रिस्ट्रेजा वायरस है, तो आपको वहां पर कुछ इसके कागजी नींबू के पौधे लगा देने हैं। अगर कागजी पौधे के, कागजी नींबू के जो पौधे हुए उनमें अगर वो करेक्टर दिख गए, दैट मीन्स वहां पर है ट्रिस्टेजा है, ट्रिस्टेजा है, कंफर्म ही ट्रिस्टेजा है। मतलब सबसे ज्यादा ट्रिस्टेजा वायरस से कौन प्रभावित होता है? नींबूड़ो। तो कागजी नींबू को ट्रिस्टेजा वायरस का इंडिकेटर प्लांट समझ में आया क्या बापू? मेनू चेक करना है कि यहां पर ट्रिस्टेजा वायरस है क्या। अगर वहां कागजी नींबू का पेड़ है उसके ऊपर जाके देखोगे तो पता लग जाएगा, हाँ ये तो बीमार हो रहा है, इसके तो वायरस आ गया भाई। दैट मीन्स हाँ, मतलब जल्दी नुकसान, इसको ज्यादा, ये ज्यादा ससेप्टिबल होता है। यूं कह सकते हैं आप कागजी नींबू ट्रिस्टेजा वायरस से ज्यादा प्रभावित होता है, ज्यादा लगती है बीमारी इसके अंदर, है ना भाई। तो यूं कह सकते हैं कि ये ज्यादा ही ससेप्टिबल है, संवेदी है, मतलब इसको ट्रिस्टेजा वायरस सबसे जल्दी पकड़ता है नींबू वर्गीय फलों में। यूं भी समझ सकते हो, नींबू वर्गीय फलों में ट्रिस्टेजा वायरस सबसे जल्दी किसको पकड़ता है? कागजी नींबू को, सिट्रस औरांटिफोलिया को। इसलिए इसको क्या माना जाता है? इंडिकेटर, इंडिकेटर, ट्रिस्टेजा का इंडिकेटर कौन? कागजी लाइम, कागजी नींबू। समझ में आ रहा होगा हर बच्चे को, क्लियर हो रहा होगा भाई। कागजी नींबू की सबसे भयंकर बीमारी है सिट्रस कैंकर। नींबू की तो वैसे भी आपको पता है, नींबू वर्गीय फलों में सिट्रस कैंकर का आतंक चलता है। Xanthomonas citri, Xanthomonas axonopodis pathovar citri, citrus canker का चलता है आतंक। किससे होती है सिट्रस कैंकर? आगे और बात करेंगे। ये होती है Xanthomonas, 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 Xanthomonas axonopodis, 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 pathovar, pathovar कौन सा होता है? सिट्राई। तो ये जीवाणु होता है, नामक जीवाणु, इससे होता है सिट्रस कैंकर। तो सबसे ज्यादा खतरनाक बीमारी सिट्रस कैंकर, सबसे ज्यादा खतरनाक बीमारी नींबू वर्गीय पौधों में citrus canker, citrus canker. Exactly पहले एक्चुअली इसको पहले बोलते थे जेंथोमोनास सिट्राई, जेंथोमोनास सिट्राई, लेकिन धीरे धीरे जब थोड़ा टेक्नोलॉजी बढ़ी तो इन्होंने कहा कि सिट्राई तो बहुत होते हैं भाई, तो इन्होंने कहा एक जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस, इसका पैथोवार निकालेंगे हम लोग सिट्राई। ठीक है भाई, तो आगे पढ़ेंगे इसको डिटेल आगे। नींबू वर्गीय फलों में संतरा नंबर वन पे आती है, संतरा या संतरा नंबर वन पे, मौसमी या मौसमी नंबर दो पे, और ये भाई आता है नंबर तीन पे। तो बड़ी बहन कौन? संतरा भाई, उससे छोटी बहन कौन? मौसमी दीदी, और तीन नंबर पे कौन? कागजी नींबू। बात करें हम हिंदुस्तान की या नींबू वर्गीय फलों में, तो नंबर वन जो पोजीशन मिलती है वो संतरा बाई को मिलती है, नंबर दो पोजीशन मिलती है मौसमी बोले तो माल्टा को मिलती है, और तीसरा नंबर नींबू वर्गीय फलों में भाई का ही आता है, यानी कि तीसरा बच्चा हो गया, यूं कह सकते हैं आप इसको। बड़ी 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 कौन? संतरा बाई, उससे छोटी कौन? मौसमी बाई, उससे छोटा कौन? नींबूडो नींबूडो नींबूडो, तीन नंबर पर नींबूडो आसी, राइट है। चलिए सीधा ले चलते हैं आपको क्लाइमेट के पास। मानस प्रताप सिंह जी नेटवर्क चेक करते रहो भाई। जलवायु, जलवायु, जलवायु ले लेते भाई। जलवायु जो है ना उष्ण से लेके, उष्ण से लेके उपोष्ण तक चल जाता है इसको, नो प्रॉब्लम। ट्रॉपिकल भी चावे चल जावे भाई, ट्रॉपिकल से लेके सब ट्रॉपिकल, कागजी नींबू को चाहिए ट्रॉपिकल से लेके सब ट्रॉपिकल, राइट है। तो कागजी नींबू को ट्रॉपिकल से सब ट्रॉपिकल चल जाता ही। ऑप्टिमम टेम्परेचर की बात कर लेते, सबसे बढ़िया तापमान कागजी नींबू को, सबसे बढ़िया तापमान इसके लिए रहता है सोलह से बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड। ये सोलह से बत्तीस मतलब थोड़ा ठंड भी चल जाएगा तो हल्का सा गर्मी भी चल जाएगा, बहुत ज्यादा ठंड या बहुत ज्यादा गर्मी तो नहीं चलेगा, लेकिन सोलह से बत्तीस बेस्ट है। ठीक है भाई, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चल सकता है। तो ये तेरा कागजी नींबू का जलवायु हो गया, जलवायु हो गया माय डियर स्टूडेंट्स। अब चलते हैं सीधा ही उन्नत किस्मों पे, इंप्रूव्ड वेराइटीज। इंप्रूव्ड वेराइटीज बोले तो उन्नत किस्में। कौन कौन सी वैरायटी सबसे अच्छी होती है? तो एक तो होती है चक्रधर, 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 चक्रधर जो कागजी नींबू की वैरायटी होती है उसके बीज नहीं होते, बीज रहित होती। चक्रधर चक्रधर बीज रहित कागज नींबू, चक्रधर चक्रधर बीज रहित कागज नींबू। प्रमाली प्रमालिनी कैंकर प्रतिरोधी, कैंकर नहीं लगता, सिट्रस कैंकर नहीं लगता रे प्रमालिनी, प्रमालिनी कैंकर नहीं लगता, कैंकर नहीं लगता। चक्रधर चक्रधर बीज रहित कागजी नींबू प्रमालिनी कैंकर नहीं। मीठा चिकना, ये मीठा मीठा चीकना चीकना बोले तो मीठा चिकना, ये मीठा जूस वाला ही। मीठा अगर किसी को जूस चाहिए नींबू का तो जूस वाला मीठा जूस के लिए अच्छा होता है मीठा चिकना, नाम ही निकाल दिया मीठा और चिकना। साई सरबती, साई सरबती कागजी नींबू है, साई सरबती कागजी नींबू है। साई सरबती का दूसरा नाम होता है P K M one, P K M one, P K है क्या ना, पी के एम वन है, पी के एम वन। इसमें कैंकर भी नहीं लगता, मतलब कैंकर और ट्रिस्टेजा दोनों सहन कर लेती है, दोनों ही नहीं लगते, कैंकर भी नहीं ट्रिस्टेजा भी नहीं, ट्रिस्टेजा भी नहीं, दोनों नहीं लगते इसके अंदर साई सरबती में। एक बार फिर से गाने के साथ याद करेंगे थोड़ी देर में। जय देवी, कल ही बात हुई थी, जय देवी सुगंध देवी, इसकी वैरायटी है जय देवी जो सुगंधित होती है, सुगंध देती है, जय देवी सुगंधित वैरायटी इसकी, सुगंध देने वाली है, तो जय देवी सुगंध देवी, जय देवी सुगंध देवी। पाती नींबू भी होता है, पाती, देखो पाती मीन्स कागज ही होता है वैसे तो, पाती बोले तो कागज, पत्र है ना भाई, तो पाती नींबू एक्चुअली कागजी नींबू ही नाम हो गया, सिर्फ पर्यायवाची शब्द काम में लिया गया है पाती नींबू। कागजी कला भी है, हमारे पास एक कला है जिसका नाम है कागजी कला, तो कागजी कला भी कौन सा नींबू हो गया, कागजी नींबू ही हो गया। बारह मासी, बारह मासी, बारह मासी बोले तो ट्वेल्थ मंथ ही, नो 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 ट्वेल्थ मंथ ही नहीं, बारह मासी बोलेंगे, ये भी इसकी वैरायटी है। इंदौर सीडलेस, इंदौर सीडलेस, ये भी तेरा कागजी नींबू। पंत लेमन, डेफिनेटली कल बात हुई थी पंत नगर से, पंत आते ही तो पंत नगर से निकला हुआ है Pant lemon. Vikram, Vikram yes sir, तो विक्रम भी इसकी वैरायटी है, विक्रम, विक्रम। और तेनाली, आंध्र प्रदेश में खूब काम में लेते हैं तेनाली। तो ये सारी की सारी वैरायटी है जो संबंध रखती है किससे या किसकी वैरायटी है, सारी की सारी वैरायटी है कागजी नींबू की। तो शुरुआत किससे हुई? चक्रधर से, चक्रधर से, चक्रधर से। चक्रधर है कागजी नींबू, प्रमालिनी भी कागजी, मीठा चिकना कागजी नींबू, साई सरबती कागजी कबीरा, साई सरबती कागजी, जय देवी है कागजी नींबू, पाती नींबू भी कागजी, कागजी कला है कागजी नींबू, बारहमासी भी कागजी कबीरा, बारहमासी कागजी। इंदौर सीडलेस कागजी रे नींबू, पंतल मन भी कागजी, विक्रम भी तो कागजी नींबू, तेनाली भी कागजी कबीरा, तेनाली भी कागजी। चक्रधर है कागजी नींबू, प्रमालिनी भी कागजी, मीठा चिकना कागजी नींबू, साई सरबती कागजी कबीरा, साई सरबती कागजी। जय देवी भी कागजी नींबू, पाती नींबू भी कागजी, कागजी कला भी कागजी नींबू, बारहमासी भी कागजी कबीरा, बारहमासी भी कागजी। इंदौर सीडलेस कागजी रा नींबू, पंतल मन भी कागजी, विक्रम भी तो कागजी नींबू, तेनाली भी कागजी कबीरा, तेनाली भी कागजी। चक्रधर है कागजी नींबू, प्रमालिनी भी कागजी, मीठा चिकना कागजी नींबू, साई सरबती कागजी कबीरा, साई शरबती कागजी। जय देवी भी कागजी नींबू, पाती नींबू भी कागजी, कागजी कला भी कागजी नींबू, बारहमासी भी कागजी कबीरा, बारहमासी भी कागजी। इंदौर सीडलेस कागजी रे नींबू, पंतले मन भी कागजी, विक्रम भी तो कागजी नींबू, तेनाली भी कागजी कबीरा, तेनाली भी कागजी। कुछ याद हुआ क्या भाई? कितने बच्चों को याद हो गई? चक्रधर भी कागजी नींबू, प्रमालिनी भी कागजी, मीठा चिकना कागजी नींबू, शाही शरबती कागजी कबीरा, साई सरबती कागजी। जय देवी भी कागजी नींबू, पाती नींबू भी कागजी, कागजी कला भी कागजी नींबू, बारहमासी भी कागजी कबीरा, बारहमासी भी कागजी। इंदौर सीडलेस कागजी नींबू, पंतले मन भी कागजी, विक्रम भी तो कागजी नींबू, तेलानी भी कागजी कबीरा, तेनाली भी कागजी। याद है?
साथ गया है तो याद हो गया, नहीं गया तो नहीं हुआ, सीधी बात है भाई। कल कर लूंगा, परसों कर लूंगा, कभी नहीं कर पाएगा जिंदगी में, करना है तो आज ही कर डाल। तो चक्रधर भी कागजी नींबू, प्रमालिनी भी कागजी, मीठा चिकना कागजी नींबू, साई सरबती कागजी कबीरा साई सरबती कागजी, जय देवी भी कागजी नींबू, पाती नींबू भी कागजी, कागजी कला भी कागजी नींबू, बारहमासी भी कागजी कबीरा बारहमासी भी कागजी, इंदौर सीडलेस कागजी नींबू, पंत लेमन भी कागजी, विक्रम भी तो कागजी नींबू, तेनाली भी कागजी कबीरा तेनाली भी कागजी। Thank you. चलिए अब लेते हैं गड्ढे का आकार। गड्ढा खुदवाए लो कागजी नींबू के वास्ते, तो गड्ढे का आकार इसमें रखते हैं भाई पचहत्तर है, कल ले भी लिया था वैसे तो, पिचहत्तर सेंटीमीटर लंबा हो, पिचहत्तर सेंटीमीटर चौड़ा हो और पिचहत्तर सेंटीमीटर गहरा, पौन मीटर गहरा, पौन मीटर चौड़ा, पौन मीटर लंबा। तो ये सारी की सारी जब सीडलेस लग गया ना मीनू बेटा, सीडलेस लग गया, that is that is seedless, no सोचने की बात ही नहीं। सीडलेस का मतलब ही क्या होता है, बिना बीज वाली, सीधा है, हाँ वो सीडलेस हो गया। ठीक है भाई, चलो भाई सच्चे दोहे तो देखो मुकेश साहिब जी, सच्चे दोहे तो यही है जिससे बच्चे को फायदा हो जाए, बच्चे को फायदा हो। मेरे हिसाब से इससे बढ़िया कोई भजन नहीं हो सकता, इससे बढ़िया कोई है ना कबीर वाणी नहीं हो सकती। तो गड्ढे का आकार मैंने तो याद हो गया भाई, कल भी पढ़ लिया था सर मैंने, पिचहत्तर सेंटीमीटर लंबा रहा, पिचहत्तर सेंटीमीटर चौड़ा रहा, पिचहत्तर सेंटीमीटर गहरा रहा, गहरा रहा। और आर इंटू पी क्या रखते हैं, बोला छह इंटू छह मीटर, इधर भी छह है, इधर भी छह है, कागजी नींबू छह बाई छह, इधर भी छह है, उधर भी छह, इधर भी छह मीटर, इधर भी छह मीटर, कागजी नींबू में छह बाई छह ही तो होता है भाई। रोपण कब करोगे? प्लांटेशन, पौधों की रोपाई, नर्सरी में से ले जाके रोपाई करने का टाइम बरसात, जुलाई अगस्त। इधर भी छह है, उधर भी छह है, कागजी नींबू छह। तो क्या हो गया, जुलाई अगस्त में कर देंगे इसका रोपण, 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 राइट है। अब लेते हैं डिजीजेस, बीमारियां, कौन कौन सी बीमारियां लगती है। तो नींबू वर्गीय फलों की सभी की एक साथ ही आ जाएगी, अगले वाली में बीमारी पढ़ाने की जरूरत ही ना है। सबसे पहली बीमारी है गमोसिस डिजीज, बीमारियां, रोग, है ना, कुछ भी कह दो, तो बीमारी में सबसे पहले है गमोसिस, नाम ही है गोंद, गोदाती। गम बोले तो गोदाती, गोदाती क्या हो जाएगा इसका हिंदी में? ये गोदाती रोग, यानी कि गोद, गोंद, आती मतलब गोदाती रोग। इसमें गोंद जैसा पदार्थ निकलने का भाई, गोंद जैसा पदार्थ निकलने का, और ये होती है फाइटोप्थोरा कवक से। गोदाती रे गोदाती, फाइटोपथोरा गोदाती, ये फाइटोप्थोरा स्पीसीज इस कवक से होती है, कवक से होती है। याद ही कर लेना है क्योंकि हर नींबू वर्गीय में आएगी, हर नींबू वर्गीय में आएगी बेटा। ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, हाँ गोंद निकलना शुरू हो जाता है। गंध नहीं, ये विजय जाखड़ जी कह रहे हैं पौधे से गंध निकलना, गंध नहीं बेटा, गोंद, गोंद, जी ओ एन मतलब गम, गम, गम है ना, निकलना शुरू हो जाता है, गोंद निकलना, राइट है। पत्तियों और बाकी भागों से गोंद जैसा चिपचिपा पदार्थ निकलता है। क्या निकलता है प्रभु? बोला प्रभु पत्तियों से और बाकी पौधे के भागों से गोंद निकलता है। किधर से निकलता है प्रभु? बोला पुत्र पत्तियों से और अन्य भागों से, पत्तियों से वह पादप के अन्य भागों से क्या निकलने का? गोंद निकलेगा, तभी तो नाम गोंद आती। एक्चुअली गोंद आती से बना हुआ है गोदाती हिंदी का शब्द तो, और गमोसिस नाम भी गम बोले तो गोंद, तो किधर से गोंद निकलने का? बोला पत्ती से भी गोंद निकले, बाकी भागों से गोंद निकले, बस हो गया गोदाती। किससे होता है गोदाती? ये होता है फाइटोप्थोरा स्पीसीज से। अब हम क्या करें? बोला कोई भी कॉपर फंजीसाइड ले ले, सबसे बढ़िया कंट्रोल है इसका बोर्डो मिश्रण, बोर्डेक्स, बोर्डेक्स मिक्सचर, नाम सुना बोर्डो मिश्रण है, बोर्डो मिश्रण, बोर्डो मिश्रण हिंदी में कहते हैं बोर्डो मिश्रण, अंग्रेजी में कहते हैं बोर्डेक्स मिक्सचर, बोर्डेक्स मिक्सचर। और यहां पर बोर्डेक्स मिक्सचर देखो कौन कौन सा बोर्डेक्स मिक्सचर हमेशा ही तीन चीज से मिलकर बनता है, हर बच्चे को पता है भाई, इसमें हमेशा तीन चीज होती है। एक होता है कॉपर सल्फेट, दूजा होता है चूना, तीजा इसमें पानी होता है, बन गया बोर्डो मिश्रण कबीरा, बन गया बोर्डो मिश्रण। मतलब क्या हुआ, हर बोर्डो मिश्रण में तीन चीज होती है, बोर्डेक्स मिक्सचर में तीन चीज होती है। एक तो तेरा कॉपर सल्फेट, दूजा तेरा चूना, तीजा इसमें पानी मिला है, बन गया बोर्डेक्स मिक्सचर कबीरा, बन गया। ये मिलारडेट ने खोजा था, प्रवीण यादव जी लिख रहे हैं सर, सर इसको डिस्कवर करने वाले वैज्ञानिक का नाम था मिलारडेट, Millardet. Bordeaux mixture was discovered by Millardet. अब यहां पे अलग अलग रेशियो आते हैं, लेकिन यहां पर जो लेते हैं ना वो लेते हैं एक भाग तो कॉपर सल्फेट, एक भाग चूना और एक भाग ही पानी, मतलब तीनों बराबर लेने वाला बोर्डो मिश्रण। ये कर देता है तेरे गमोसिस का नाश, फाइटोफ्थोरा का नाश। मुझे लग रहा है फाइटोफ्थोरा वाला गमोसिस हर बच्चे को क्लियर हो गया। फाइटोफ्थोरा कवक से होता है गमोसिस, गोंद निकलने का पत्तियों से बाकी भागों से, और बोर्डो मिक्सर छिड़क देने का कौन सा वाला, एक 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 ट्रिपल वन, मतलब one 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 part copper sulphate, one part चूना लाइम, वन वन पार्ट वाटर। और मिलार्डेट ने इसको डिस्कवर किया। इसके बाद सबसे खतरनाक बीमारी वो होती है citrus canker. Citrus canker, citrus canker just ही मैंने बताया था, Xanthomonas axonopodis, जेंथो जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस, एक्सोनोपोडिस। पेथोवार, पेथो बोले तो पेथोजन, वार बोले तो वेराइटी, पैथोजन वेराइटी कौन सी, इसकी किस्म कौन सी है, सिट्राई नामक जीवाणु से होता है। जीवाणु है ये, जीवाणु जीवाणु जेंथोमोनास जीवाणु, जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस पैथोवार सिट्राई नामक जीवाणु से होता है, होता है, होता है। लेकिन इसको फैलाता कौन, लीफ माइनर, लीफ माइनर। इसको सिट्रस कैंकर को लीफ, एक इंसेक्ट आता है लीफ माइनर इंसेक्ट। कौन सा इंसेक्ट आता है भाई, लीफ माइनर इंसेक्ट। वो इसको फैलाने का, वो इसका वेक्टर होता है। फैला दे, फैला दे लीफ माइनर तू फैला दे, फैला दे, फैला दे लीफ माइनर तू फैला दे। तो ये वेक्टर हो गया, वाहक हो गया किसका, सिट्रस कैंकर। तो सिट्रस कैंकर फैलवाए लो, लीफ माइनर कीट तेरे पास है, आ हा हा ओ हो हो। सिट्रस कैंकर याद होना चाहिए, क्वेश्चन है लाइन सारे के सारे। सिट्रस कैंकर फैलवाई लो, लीफ माइनर तेरे पास। यहां भी बोर्डो मिश्रण, उधर भी गोदाती में या गमोसिस में भी बोर्डो मिश्रण, इधर भी भैया वही बोर्डेक्स मिक्सचर, लेकिन थोड़ा रेशियो चेंज कर लेने का भाई। उधर एक अनुपात एक अनुपात एक में थे चूना, कॉपर सल्फेट और पानी, इधर भैया पांच पांच दस में मिलने का मतलब एक एक दो। देखो कॉपर सल्फेट पांच अनुपात है ना, चूना रे पांच अनुपात और पानी दस, पानी क्या हो गया दस। तो आप यूं भी कह सकते हो एक अनुपात एक अनुपात दो। अब की बार क्या करना है, पानी को डबल लेना है, पानी को डबल लेना है, राइट है। तो इससे आप बोर्डो मिक्सचर से जो है कंट्रोल कर सकते हो citrus canker. Actually citrus canker जो होता है ना, कैंकर, जे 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 कैंकर, ये लगता जैसे कैंसर, कैंसर का ही अपभ्रंश है। कैंकर तो कैंसर जैसा, गांठें इसमें भी बनती, होता है बिल्कुल कैंसर। कैंसर जानते हो कैंसर, वो जी फलाना के अमका फलाना के ना कैंसर होगी, गांठियां होगी, उरे गांठियां होगी, उरे गांठियां होगी, उरे गांठियां। वैसे ही इसके जो है ना ये बी जो फल होते हैं नींबू के, उसके ऊपर ना दाने से बन जाते हैं, जिसके चारों तरफ पीला सा घेरा होता है, that is canker. Canker just like cancer. वास्तव में जो शब्द है ना ये, इसको देखो इंग्लिश में लिखते हैं कैंकर को C A N K E R, ये बना हुआ किससे? कैंसर से बना हुआ है। अमका फलाना के कैंसर होगी जी, गांठिया होगी जी, ट्यूबर होगी जी। तो वैसे ही इसके क्या होते हैं, दाने हो जाते हैं फल के ऊपर। तो ये भी क्लियर कट हो जाना चाहिए कि वाट क्या होता है कैंकर। कैंकर होता कैंसर, कैंसर है जैसे गांठे। मैं बोर्डेक्स मिश्रण डाल दूं, पांच पांच दस में डाल दूं, मिट जावे सिट्रस कैंकर, मिट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई। उसके बाद लेते हैं tristeza virus, disease number third, tristeza virus disease, tristeza virus disease, tristeza virus बीमारी बताने की जरूरत ही ना होती किससे है, वायरस से। वायरस से किससे होती है भाई? वायरस से होती किससे? वायरस से, राइट है भाई। होती किससे माय डियर स्टूडेंट्स? वायरस से। इसको फैलाता है सिट्रस एफिड, एफिड फैलाता है इसको ट्रिस्ट्रेजा वायरस। कभी खुद नहीं चलते, खुद नहीं चलते वायरस, नहीं चले कभी कोई वायरस, इनको ले जाते कीट इधर या उधर, इसलिए जिम्मेदार कौन? वायरस। तो इसको फैलाने वाला कौन? सिट्रस एफिड, नींबू वर्गीय फलों का एफिड। तो ट्रिस्टेजा फैलवाए लो, सिट्रस एफिड तेरे पास है, आहा हा। इसको फैलाने वाला कौन? Citrus aphid. तो कैंसर को, इसको कैंकर को फैलाने वाला कौन? लीफ माइनर, लीफ माइनर। इसको फैलाने वाला कौन? Citrus aphid. अब आ जाओ नंबर फोर डिजीज। वायरस का कंट्रोल करना नहीं है, एफिड को मार देना है कोई भी इंसेक्टिसाइड लेके। उसके बाद आ गया सिट्रस ग्रीनिंग। अगली बीमारी का नाम है सिट्रस ग्रीनिंग, नींबू वर्गीय फलों का ग्रीनिंग रोग। तो सिट्रस ग्रीनिंग, ग्रीनिंग रोग है, सिट्रस ग्रीनिंग डिजीज। ये है माइकोप्लाज्मा से, citrus greening, citrus greening, mycoplasma से सिट्रस ग्रीनिंग, माइकोप्लाज्मा से सिट्रस। माइकोप्लाज्मा जानते होंगे आप, फाइटोप्लाज्मा भी समटाइम अगर ये प्लांट में डिजीज करता है तो फाइटोप्लाज्मा वर्ड भी यूज करते हैं इसके लिए। माइकोप्लाज्मा ये आपका प्रोकैरियोटिक सेल होती है, प्रोकैरियोटिक कोशिका। कौन सी वाली कोशिका होती है? प्रोकैरियोटिक, जिसका केंद्रक विकसित नहीं होता। कौन कौन होते हैं प्रोकैरियोटिक में? कौन कौन आते हैं? एक तो जीवाणु आता है, एक जीवाणु, एक माइकोप्लाज्मा, एक जीवाणु, एक बीजीए, ब्लू ग्रीन एल्गी। तो ऐसे कहते हैं। कौन कौन आते हैं प्रोकैरियोटिक सेल में? एक जीवाणु, एक माइकोप्लाज्मा, एक बी, हाँ एक जीवाणु, एक माइकोप्लाज्मा, तीजा बीजी है, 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 गाना कैसे भूल गए? एक जीवाणु एक बीजीए तीजा माइकोप्लाज्मा, तीनों आते हैं ना। तो माइकोप्लाज्मा करता है सिट्रस ग्रीनिंग, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हाँ, एक जीवाणु एक बीजीए तीजा माइकोप्लाज्मा, बिल्कुल ऐसे कहते थे। एक जीवाणु एक बीजीए, बीजीए बोले तो ब्लू ग्रीन एल्गी, ये तीनों प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है। तो सिट्रस ग्रीनिंग कौन कौन फैलाता है? माइकोप्लाज्मा, वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। Citrus greening, citrus greening, mycoplasma, citrus greening, और इसको फैलाने वाला कीट है साइला। आइला नो आइला, it is Psylla. आइला अरे नो आइला, it is Psylla. आइला अरे भाई साइला, साइला बोलते तो स्पेलिंग तो शुरू होती है पसाइला, लेकिन होता क्या है ये साइला। तो इसको फैलाने वाला कौन? साइला रे साइला, सिट्रस ग्रीनिंग फैलाता है सिट्रस ग्रीनिंग। हिंदी में क्या बोलेंगे? साइला। आइला अरे ना आइला नहीं रे, साइला। फैलाता कौन? Psylla, Psylla. Citrus greening, citrus greening फैलावे से साइला। तो माइकोप्लाज्मा को कौन फैलाइला? बोले तो साइला। कौन फैलाइला? साइला फैलाइला। अब लेते हैं इंसेक्ट, ये तो बीमारियां तो पूरी हो गिरा बापू। अब लेते हैं इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स, मेजर इंसेक्ट्स, कौन कौन से ज्यादा लगते हैं insect, that is major insect. याद हुआ कोई? सारे के सारी बीमारियां किसको याद होगी? नींबू वर्गीय फलों की। सबसे पहली मैंने नंबर वन पे बताया फाइटोफ्थोरा से होता है तेरा गोदातिया गमोसिस, गोंद निकलता है, बोर्डो मिश्रण लेते एक अनुपात एक अनुपात एक में। नंबर दो पे आया सिट्रस कैंकर, जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस पैथोवार सिट्राई नामक जीवाणु से होता है। लीफ माइनर भाई साहब इसको फैलाने में लगे हुए। और बोर्डो पेस्ट बोले तो बोर्डेक्स मिक्सचर पांच पांच पचास में लेते हैं। फिर आया टिस्ट्रेजा, भाई साहब फैला रहे हैं इसको, कौन से वाले टिस्ट्रेजा को? सिट्रस एफिड फैला रहे हैं। फिर आया सिट्रस ग्रीनिंग, माइकोप्लाज्मा से फैलाता कौन? शाइला रे शाइला, शाइला रे शाइला, सिट्रस सिट्रस ग्रीनिंग फैलाइला, मतलब माइकोप्लाज्मा को फैलाएगा। अब आगे कीट, तो एक एक कीट को ले लेते हैं भाई। तो पहला पहला कीट तो शाइला रे शाइला, अभी आया जस्टी साइला रे साइला, माइकोप्लाज्मा फैलाइला। तो सबसे पहला कीट आ गया साइला। स्पेलिंग क्या बताई मैंने? P S Y double L A, Psylla. इसका अगर जूलॉजिकल नेम की बात करें, जूलॉजिकल नेम, तो इसका नाम होता है डाइफारिना सिट्राई या सिट्री, डाइफारिना, डाइफारिना सिट्री कह दो चाहे सिट्राई कह दो, एक ही बात, सिट्री।
ये इसका जूलॉजिकल नेम है बापू, जूलॉजिकल नेम। और ये किसको फैलाता है? ग्रीनिंग। अभी तो आया ग्रीनिंग, ग्रीनिंग माइकोप्लाज्मा से, तो ये ग्रीनिंग डिजीज का रोग वाहक भी होता है। ग्रीनिंग रोग का वाहक है, फैलाने वाला ही। ग्रीनिंग होता किससे था? माइकोप्लाज्मा से। फैलाने का टेंडर किसके पास है? शाइला, शाइला माइकोप्लाज्मा फैलाइला, शाइला शाइला ग्रीनिंग फैलाइला, शाइला रे शाइला ग्रीनिंग फैलाइला, शाइला शाइला ग्रीनिंग फैलाइला, शाइला शाइला माइकोप्लाज्मा फैलाइला। याद हो गया? साइला साइला ग्रीनिंग फैलाइला, साइला साइला माइकोप्लाज्मा फैलाइला, राइट है। फैलाइला मतलब फैलावला। नंबर दो इंसेक्ट साइला याद हो गया मैंने को, साइला का डाइफारिना सिट्री नाम होता ही, और साइला साइला माइकोप्लाज्मा फैलाइला, साइला साइला ग्रीनिंग फैलाइला। दो दिन बाद में कर लूंगा, कभी नहीं होंगे, आज ही करना है, कभी नहीं होंगे, देखता ही रह जाएगा, कर ले। फिर आ गया लीप माइनर, लीप है माइनर, अभी जस्ट ही पढ़ा लीफ माइनर। लीफ माइनर जो है केंकर फैलाएगा। लीफ माइनर क्या फैलाता है? केंकर, मतलब सिट्रस केंकर। इसका नाम होता है फाइक्लो, फाइक्लो, फाइक्लोन्टिस, फाइक्लोन्टिस ऐसे बोलते हैं, कींटिस, फाइक्लोन्टिस, टिस है, फाइक्लोन्किटिस ऐसे बोलते हैं, फाइक्लोन्टिस। और जाति हो गई इसकी सिट्रेला, सिट्रेला, सिट्रेला। कौन सा ट्रेला? सिट्रेला। तो फाइक्लोन्टिस सिट्रेला सिट्रस कौन हो गए? Leaf miner, leaf miner, Phyllonectes citrella, leaf miner, leaf miner, Phyllonectes citrella. और ये सिट्रस कैंकर फैलाता है भाई। किसका वाहक था अभी पढ़ा था हमने, ये जेंथोमोनास जीवाणु को फैलाता ही का वाहक है जेंथोमोनास एक्सेनोपोडिस। पैथोवार क्या था? सिट्राई, उसको फैला मिला तेरा फाइक्लोन्टिस सिट्रेला। उसके बाद ले लो सिट्रस एफिड, तीसरा इंसेक्ट आ गया citrus aphid. Aphid, citrus aphid किसको फैला रहा था? ट्रिस्ट्रेजा वायरस को। किसको फैला रहा था भाई? ट्रिस्ट्रेजा वायरस को। एक्चुअली इसका नाम होता है Toxoptera aurantii, Toxoptera aurantii, toxo Toxoptera, Toxoptera aurantii citrus aphid, Toxoptera aurantii citrus aphid, citrus aphid. क्या नाम बताया? Toxoptera aurantii citrus aphid, citrus aphid. क्या नाम बोला भाई? Toxoptera aurantii citrus aphid, citrus aphid. और ये किसको फैलाने का भाई? ये तो ट्रिस्ट्रेजा वायरस के पीछे पड़ा हुआ है। मैं तो ट्रिस्ट्रेजा फैलाऊं, फैला भाई फैला, तू फैला। तो ट्रिस्ट्रेजा रोग, ट्रिस्ट्रेजा वायरस का क्या है? ये वाहक है।
तो सिट्रस एफिड ट्रिस्टेजा फैलावे, सिट्रस एफिड ट्रिस्टेजा फैलावे, राइट है। नींबू की तितली भी लगती है, लेमन बटरफ्लाई, नींबू की तितली, लेमन बटरफ्लाई, लेमन बटरफ्लाई, नींबू की तितली लेमन बटरफ्लाई, नींबू की तितली लेमन बटरफ्लाई, नींबू की तितली लेमन बटरफ्लाई। इसका नाम होता है पेपिलियो डेमोलियस, पेपिलियो, पेपिलियो, पेपिलियो डेमोलियस, डेमोलियस बच्चों ने लिख भी दिया भाई, पेपिलियो डेमोलियस, नींबू की तितली पेपिलियो डेमोलियस, नींबू की तितली पेपिलियो डेमोलियस, नींबू की तितली पेपिलियो डेमोलियस, नींबू के तितली पेपिलियो डेमोलियस। इसकी जो लटे आती है ना, लटे, वो चिड़िया की बीट जैसी आती है। चिड़िया ने किया हो जैसे बीटे ही बीटे पड़ी हो ना, वो बीटे नहीं है, वो इस नींबू की तितली की लटे हैं। तो चिड़िया, चिड़ियों की बीट जैसी लटे होती है, जैसी लटे होती है इसकी। कभी कभी लगे कि नींबू के पेड़ में तो लटे लटे पड़ी है चिड़ियाओं की, एक्चुअली वो लटे नहीं है, वो नींबू की तितली के लार्वा है, लार्वा, लार्वा, राइट है। तो पेपिलियो डोमिलिस, तो चिड़ियों की बीट जैसे लार्वा है नींबू की तितली, नाम पेपिलियो डेमोलियस। नींबू की है तितली लेमन बटरफ्लाई भी, नींबू की तितली रे तितली डरडम डम टरडम टरडम, पेपिलियो डेमोलियस टरडम डम टरडम टरडम, लटे बीट जैसी इसकी तो है लटे एकदम चिड़िया बीट जैसी, इसकी तो है लटे एकदम चिड़िया बीट जैसी। नींबू की तितली रे तितली टरडम डम टरडम टरडम, लेमन है बटरफ्लाई टरडम डम टरडम टरडम, पेपिलियो डेमोलियस है टरडम डम टरडम टरडम, लटे चिड़िया बीट जैसी, याद में नू हो गई लटे तो बीट जैसी, राइट। अब आ गया अगला वाला, फल चूसक moth, fruit sucking moth. Fruit है सकिंग, चूसने को क्या बोलेंगे भाई, sucking moth, fruit sucking moth. ये क्या करता है, इसका नाम है ओथ्रिस फुलोनिका, ओथ्रिस फुलोनिका।
ओथेरिस, या तो फूलो ही मत या फूलो तो फूलो निका, चौड़े दाड़े, या तो फूलने का नहीं, या तो फूलने का ही नहीं, या फिर ढंग से फूलने का, निका फूलने का। तो ओथरिस फूलोनिका, इसका प्रौढ़ ही फलों का रस चूसता है। तो फ्रूट सकिंग मोथ हिंदी में क्या बोलेंगे? फल चूसक मोथ, फल चूसक मोथ, फल चूसक मोथ, फूलोनिका, ऑथरिस फूलोरनिका, ऑथरिस फूलोरनिका, ऑथरिस फूलोरनिका, ऑथरिस फुल्लोनिका, फल चूसक मोथ, ऑथरिस फुल्लोरनिका, मतलब फल चूस मोथ जो है ना वो ओथरिस मतलब फूल, रस को चूस चूस के फूल गया, बोले तो ओथरिस फूलोनिका, रस चूसो निका फूलो निका, ओथरिस फूलोनिका। इसका प्रौढ़ ही फलों का रस चूसता है, मतलब नुकसान कौन करता है? ओनली प्रौढ़। हानिकारक अवस्था कौन? प्रौढ़। तो कीट तो पूरा हो गया बापू। अब आगे दैहिक विकार, दैहिक विकार physiological disorder, physiological disorders, physiological disorder जानते होंगे आप, जो भाई बॉडी में कोई क्रियाएं चल रही है वहां कोई डिस्टर्बेंस आ गया, उससे कोई बीमारी हो गई, दैट इज दैहिक विकार। दैहिक विकार सबसे पहला है ग्रेनुलेशन, नंबर एक ग्रेन्युलेशन। ग्रेनुलेशन, ग्रेनुलेशन कब होता है? दाने से दाने बन जाते हैं भाई, फल के ऊपर दाने हो जाते हैं भाई। दाने मैंने आपको कई बार बताया, सिट्रस कैंकर में भी दाने बनते हैं, उसके ऊपर पीला घेरा होता है, लेकिन उसके ऊपर क्या मिलेगा? चारों तरफ, चारों तरफ पीला घेरा मिलेगा, दैट इज सिट्रस कैंकर। और सिंपली अगर दाने ही मिलते हैं आपको, सिंपली दाने, तो दैट इज ग्रेनुलेशन। दोनों में फर्क है, ग्रेनुलेशन में और सिट्रस कैंकर में। सिट्रस कैंकर में पीला घेरा जरूर मिलेगा आपको, ठीक है। ये ग्रेनुलेशन होता कैसे? ज्यादा रे तापमान ग्रेनुलेशन होवे, ज्यादा रे तापमान ग्रेनुलेशन होवे, ज्यादा भी नमी से ग्रेनुलेशन होवे, ज्यादा रे तापमान ग्रेनुलेशन होवे, ज्यादा रे नमी से ग्रेनुलेशन होवे, पकते समय तो ग्रेनुलेशन हो। तो ज्यादा टेम्परेचर है, ज्यादा नमी है तो हो जाएगा, हो जाएगा ग्रेनुलेशन, हो गया है ग्रेनुलेशन। आहा चिटिक चिंटहा टड़क टड़क आहा, किससे हुआ? ज्यादा रे तापमान ज्यादा रे नमी से हो जावेला फला पर दाना। ग्रेन्यूल क्या होता है? दाने तो होते हैं। व्हाट इज ग्रेन्यूल? दाने। तो ज्यादा रे तापमान ज्यादा नमी से हो जाते हैं फलों पर दाने, कहलाता है ग्रेनुलेशन। ग्रेनुलेशन, ग्रेनु। यूनुस भाई नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। उसके बाद नंबर दो, सेकेंड वाला, ये हो गया डाइबेक। डाइबेक, डाइबेक, कौन सा बेक? डाइबेक। डाइबेक, आपको पता है डाईबैक में क्या होता है? डाईबैक को हिंदी में कहते हैं उल्टा ही सूखा है रोग, उल्टा सूखा रोग। हमेशा कोई भी टहनी अगर ऊपर से नीचे की ओर सूखना शुरू कर दे, डाईबैक है, डाईबैक है, उल्टा सूख कर रहा पौधा, डाईबैक है, डाईबैक है, उल्टा सूख कर रहा पौधा, कॉपर की कमी से डाईबैक, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग, very very most question dieback रोग, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग, वेरी वेरी मोस्ट है रोग, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग, ठीक है, कॉपर की कमी से डाईबैक रोग। तो क्या करूं मैं? छिड़क दे कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ताकि मिल जावे कॉपर भी, 0.3% कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, छिड़क दे कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, मिल जावे इससे कॉपर। क्या छिड़क दोगे? कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, कितना? 0.3%। तो डाई कॉपर कमी से, very very most question, copper कमी से डाईबैक रोग, कॉपर कमी से डाईबैक रोग, तो क्या करो? 0.3% कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का छिड़काव कर दे नान्या। अगला आ गया little leaf, little leaf, little leaf, छोटी पत्ती रोग। जैसे बैंगन में होता है वो तो माइकोप्लाज्मा से होता है, इधर जिंक की कमी से होता है। नींबू में क्या होता है? जिंक की कमी से छोटे पत्ती रोग, जिंक की कमी से लिटिल लीफ, जिंक की कमी से छोटे पत्ती रोग, जिंक की कमी से लिटिल लीफ, जिंक की कमी से छोटे पत्ती रोग, जिंक की कमी से क्या हो गया? जिंक की कमी से भाई छोटी पत्ती रोग या लिटिल लीफ। आया रे आया रे पीला पीला धब्बा, पीला पीला ध, पीला धब्बा रोग, पीला धब्बा रोग, ये होता है मोलिब्डेनम की कमी से, yellow spot, yellow spot, molybdenum कमी से येलो स्पॉट, मोलिब्डेनम कमी से येलो स्पॉट, मोलिब्डेनम कमी से येलो स्पॉट, मोलिब्डेनम की कमी से yellow spot, yellow spot, molybdenum कमी से येलो स्पॉट, मोलिब्डेनम कमी से येलो स्पॉट। तो ये कुछ डिसऑर्डर्स है। अब लेते हैं लास्ट में यील्ड, उपज कितना लागेला कागजी नींबू, यही तो पढ़ेंगे हम तो। ये लगेंगे 1000 से 1200 फल प्रति पौधा। कितने लगेंगे भाई? 1000 से 1200 फल एक पौधे के। कितने लगेंगे? 1000 से 1200 फल प्रति पौधा प्रति वर्ष।
एक साल में कितने फल लगेंगे भाई? एक हजार से बारह सौ, बारह सौ एक। भैया यूनुस भाई व्हाट्सअप नंबर बेटा मेरे, ऐसे मत करे, एक ही चीज को बार बार रिपीट मत करे बेटा। व्हाट्सअप नंबर डाल रखे, पर्सनल काम ये यहां से थोड़ी मिलेगी आपको, आपको यहां से मिलेगी क्या? थोड़ा सा सोचता बेटा भाई, यहां से सर देंगे क्या अपने को जेट की बुक, यहां से कहां से देंगे? तो उस पर करना था ना मैसेज व्हाट्सएप पे, वो सब बताएंगे वहां पर। तो एक हजार से बारह सौ फल प्रति वर्ष प्रति पौधा। अब आ गया ऑरेंज, बस हो गया पूरा ऑरेंज। अभी अभी ले या बाद में ले, अभी छोटे छोटे दो और रह गए, एक तेरा ऑरेंज वा रह गया एंड दूजा तेरा माल्टा ही रह गया। कल दोनों ले लेंगे साथ ही। तो किसको लगता है कागजी नींबू बिल्कुल क्लियर हो गया, मजा आ गया, पूरा गीत गा लिया, आनंद आ गया, है ना। संतरा और माल्टा कल ले लेंगे, दोनों साथ ही ले लेंगे कल, आधे आधे घंटे में हो जाएगी, ज्यादा बड़ी नहीं है। फिर नींबू वर्गीय फल हो जाएंगे पूरे, राइट है। समझ में आ गया होगा सभी को, मुझे लगता है बेहतरीन समझ में आ गया होगा, आनंद आ गया होगा, आ गया, मजा आ गया। चंद्रा बेटी करिए, लक्षिता करिए, मजा आ गया सर। चलिए अच्छा अच्छा करते रहो बेटा, लगे रहो। कल भी थोड़ा नेटवर्क इश्यू था इसलिए क्लास शाम वाली नहीं लग पाई थी, और जबरदस्त करते रहो बेटा, तूफान मचाते रहो। इस बार आपका ही नंबर है, ठीक है, इस बार आपका ही नंबर है, आने वाला समय आपका है बेटा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, चलता रहे ऐसे ही। रामरतन जी भी आ गए हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर से, जय राजधानी उनको। Class is going very well, मजा आ गया, थैंक यू रामरतन जी। आज टेस्ट, आज टेस्ट लेंगे शाम को, पक्का लेंगे बेटा, शाम को लेंगे सात बजे, उससे पहले तो मैं छह बजे क्लास में आ ही रहा हूं। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम साहब।
एग्रीकल्चर में है शानदार करियर और एग्रीकल्चर मतलब राजधानी फाउंडा PachKodia Jaipur राजस्थान।
एग्रीकल्चर में राजस्थान ही नहीं, नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें।
राजधानी फाउंडा ने इस साल दी है ICAR में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान JET 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी राजधानी फाउंडा PachKodia के। बिना JET सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही JET 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी। दसवीं से बारहवीं साइंस व एग्रीकल्चर में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि। प्रकृति की गोद में दस बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodiya YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी ICAR, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP Pachkode Jaipur में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani Founder for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one four.